नमस्कार दोस्तों तो जितने भी रेलवे स्टॉक है उनमें अलर्ट हो जाओ, crash के बड़े खतरे बन रहे हैं। दो मेन रीजन है crash के, मैं आपको बता रहा हूँ क्यों कह रहा हूँ, आपको समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, नहीं आए तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा क्या समझ में नहीं आया है। सिंपल सी बात बता रहा हूँ, देखिए एक तो गवर्नमेंट का सपोर्ट किसी भी टाइम पे अगर चला गया, ये तो किस लिए भाग रहे हैं कि गवर्नमेंट से अच्छा खासा बजट में इंप्रूवमेंट आएगा, इंप्रूवमेंट आएगा पर इतना ज़्यादा भी नहीं आएगा। आपको ये भी समझना होगा कि IRFC जैसी कंपनी जिसके एम्प्लॉयज़ ही दस बारह है, आप क्या मान के चल रहे हैं वो कोई बजाज फाइनेंस से टक्कर ले लेगी क्या? अब जो पी रेशो है IRFC का बजाज फाइनेंस से ऊपर चला गया है, जिसके अंदर हजारों हजार एम्प्लॉयज़ हैं और घर घर के धक्के खा के पैसे दे रहे हैं लोगों को, और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, बहुत चीज़ें कर रहे हैं। अब उसके वैल्यूएशन पे अगर कोई कंपनी पहुंच चुकी है, उससे ऊपर सरपास कर चुकी है, जैसे अडानी स्टॉक्स में जो खेल हुआ था वो यहाँ शुरू हो चुका है। ध्यान रखिएगा किसी भी दिन बम्पा फूट जाएगा, अगर रिजल्ट में थोड़ी सी भी कमी आई तो 20-20 परसेंट के लोअर सर्किट लगने शुरू हो जाएंगे। सेम कहानी है आपके साथ RVNL. मैं आपको सिर्फ एग्जांपल्स दिखा रहा हूँ। RVNL कहाँ बयालीस के लार्सन एंड टुब्रो से कंपेयर कर रहा है ये एल एन टी राम, मतलब आप समझ रहे हैं कहाँ कहाँ राम मंदिर से लेके एयरपोर्ट से लेके सब कुछ बना रहा है दुनिया का, उससे ज़्यादा पी रेशियो पे पहुंच गया RVNL. तो आपको संभल के रहना चाहिए इंस्ट्रक्शन। मैं ये नहीं कह रहा ये नहीं भागेंगे, आप कितना भगाइए भगाइए, पर जब गिरने पे आएंगे तो इनसे बचना मुश्किल हो जाएगा। तो थोड़ा बहुत अपना इन्वेस्टमेंट सेव भी कीजिए, बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, बट आपको समझना चाहिए कि कोई चीज़ बहुत महंगी हो चुकी है, अब वो कितनी महंगी होके गिरेगी ये किसी को नहीं पता।